So hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to the next video of Ready for Study. तो बच्चे आपके ऑटम ब्रेक ख़त्म हो गए हैं, 16 तारीख की आपकी न्यू worksheet आ गई है। तो जैसा कि आपको पता है 16 अक्टूबर 2021 को आपका Saturday है और Saturday को आपकी Generic worksheet आती है जो 6 टू 8 के स्टूडेंट्स के लिए एक कॉमन worksheet होती है। ठीक है, तो ये आपकी Generic worksheet 10 है और आज की जो हमारी worksheet है इसका टॉपिक है पैट्रियोटिज्म, यानी कि देशभक्ति। देश के प्रति जो आपके अंदर एक प्रेम की भावना होती है ना कि हाँ भाई हम तो भारतीय हैं, हमारा देश हमें अपने प्राणों से भी अधिक प्यारा है, ये भावना ही क्या कहलाती है आपकी, पैट्रियोटिज्म कहलाती है। ठीक है, तो आज हमारे को पैट्रियोटिज्म पे एक पैराग्राफ दिया है और फिर उसी से रिलेटेड आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिए हैं जिसको मैंने आपको फिल करके मतलब डायरेक्ट आंसर आपको दिए हैं। ठीक है, तो आप वहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। लेकिन आंसर लिखने से पहले हम पहले अपने इस पैराग्राफ को समझ तो लें कि भाई हमारे को worksheet वाले पढ़ाना क्या चाहते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Patriotism helps in building a country with a better future so that people live in a harmony and each other. Patriotism जो है कंट्री का विकास करता है, उसको बिल्ड करता है, फ्यूचर को बनाता है और लोगों को एक हार्मनी मतलब भाईचारे के साथ रहने के लिए प्रेरित करता है। It does not always mean fighting and being violent. Patriotism का मतलब कभी भी लड़ना या हिंसक होना ही नहीं है। It means showing passion and sacrifice towards a nation. अपने नेशन के प्रति आपको एक प्यार दिखाना है, सेक्रीफाइस करना है। Showcasing the love for the country, प्यार, देश के प्रति प्यार दिखाना है। ठीक है, Independence Day, the Gandhi Jayanti is not true patriotism. देखो हम लोग अलग अलग फेस्टिवल बनाते हैं और उसी दिन हमारे अंदर पैट्रियोटिज्म आता है कि भाई हाँ भाई हम भारत के वासी हैं, ऐसा कुछ। तो सिर्फ यही पैट्रियोटिज्म नहीं है, हमारे को हर वक्त अपने देश के प्रति प्यार जो है होना चाहिए। True patriotism is respecting the country, देश का आपको सम्मान करना है। Taking pride with showing love and respect to the country, अपने देश का नाम गर्व के साथ कहना है कि हाँ भाई हम क्या है, भारतीय हैं। ठीक है, it also lead the elimination of selfishness. और जब हम देशभक्ति की बात करते हैं तो हमारे अंदर किसी भी तरीके की कोई सेल्फिशनेस नहीं होनी चाहिए। ठीक है, कोई करप्शन की भावना नहीं होनी चाहिए, यानी कि भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। The nation does not belong to one person, जो देश है वो किसी भी एक इंसान का नहीं है। ठीक है, rather it belong to it rather it belong to all of us, so all of us must come together to make our nation at the best. तो हमें ये नहीं बोलना चाहिए कि सिर्फ मेरा देश है, नहीं, सबका देश है और हम सबको मिलकर इसके विकास के लिए कार्य करने चाहिए।
In the past, India has had a few glorious freedom fighter who fought for India's freedom and sacrificed their life to help the country because became free flourish. देखो आपको पता है कि इंडिया जो था वो किसका गुलाम था? ब्रिटेन का गुलाम था। तो भारत को आज़ाद कराने के लिए बहुत सारे फ्रीडम फाइटर आए, ठीक है, और उन्होंने भारत को आज़ादी दिलाने के लिए अपनी लाइफ तक को सेक्रीफाइस कर दिया। तो कौन-कौन थे वो? चंद्रशेखर आज़ाद, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई, भगत सिंह, ऐसे ही बहुत सारे नाम हैं, सुखदेव, ठीक है। They lost their life for love of their country. अपने देश के प्यार के प्रति इन्होंने जो है अपनी ज़िंदगी जो है वो कुर्बान कर दी, ठीक है। And the true patriots are worship even after their death. तो जो सच्चे देशभक्त होते हैं ना, उनकी डेथ के बाद भी उनकी क्या की जाती है? वर्शिप, यानी कि पूजा की जाती है, ठीक है। The soul of three true martyrs are respected and become immortal as Shakespeare says, coward dies many times before their deaths, the the valiant never taste of death once. यानी कि जो कावर्ड है वो तो डेली मरते हैं, बहुत बार मरते हैं, लेकिन जो वैलिएंट है उन्होंने तो कभी भी डेथ का टेस्ट चखा ही नहीं है, ठीक है। Other patriots such as Shivaji, Gandhi ji, Subhash Chandra Bose are respected and remember today as well because they fought for their nation and were fearless. अब देखो गांधी जी का नाम सबने सुना होगा, ठीक है, हमारे नोट में भी होते हैं, इंडियन करेंसी में हर जगह गांधी जी मिलेंगे, राष्ट्रपिता कहा जाता है इन्हें, ठीक है। तो आपके शिवाजी, गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस जो है इनको भी फ्रीडम फाइटर माना जाता है क्योंकि भारत की आज़ादी में इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले किया है। आज भी देश इन्हें याद करता है, गांधी जयंती मनाई जाती है, ठीक है। Our freedom fighter lead movement to bring change. लोगों, ये हमारे फ्रीडम फाइटर जो है इन्होंने अलग अलग मूवमेंट चलाए थे ताकि भारत को आज़ाद करा जा सके। Remembering the honouring their struggle for independence is an important aspect. तो अपनी आज़ादी को बनाते टाइम इन फ्रीडम फाइटर्स को याद करना क्या है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है देशभक्ति का। It is because of their struggle and hard work that we are here today. क्योंकि सिर्फ ये जो हमारे फ्रीडम फाइटर हैं इनके सेक्रीफाइस, इनके स्ट्रगल और इनके हार्ड वर्क की वजह से ही हम आज यहाँ बैठे हुए हैं अपने घरों में शांति से, वरना हम गुलाम ही होते आज भी ब्रिटेन के। Living in our country safely and with respect. हम अपने देश में आज सुरक्षा से रह रहे हैं ना, सेफली रह पा रहे हैं, रिस्पेक्टफुली रह पा रहे हैं, तो ये सब कुछ इन फ्रीडम फाइटर्स की सेक्रीफाइस की वजह से ही पॉसिबल हो पाया है। फिर आपको जो है कुछ यहाँ पे जो भी सिलेबस, जो मैंने आपको सॉरी जो आपको पैराग्राफ पढ़ाया ना, उसी से रिलेटेड आपको ये क्या दिए हुए हैं, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं, तो बता देती हूँ। Patriotism does not always mean fighting and being violent. तो पैट्रियोटिज्म का मतलब क्या नहीं होता है, लड़ना और हिंसक होना नहीं होता है। Patriotism means showing passion and sacrifice. देशभक्ति का मतलब होता है किसी अपने राष्ट्र के प्रति पैशन को और सेक्रीफाइस को दिखाना।
Patriotism also led to the elimination of selfishness and corruption. और जब हम अंदर, हमारे अंदर देशभक्ति की भावना आती है तो हमारे अंदर से सेल्फिशनेस और करप्शन की जो भावना होती है वो गायब हो जाती है, एलिमिनेट हो जाती है। Freedom fighter lost their life for the love of their country. तो फ्रीडम फाइटर ने अपनी ज़िंदगी क्यों खो दी? अपने देश को, अपने देश के प्यार को दर्शाने के प्रति। शेक्सपियर ने क्या कहा था, आपको वो लाइन लिख देनी है कि coward are dies, coward dies many time. Coward मतलब डाई कर, डरपोक या कायर जो है वो तो बहुत बार मरते हैं, ठीक है, बिफोर देयर डेथ, अपने जिन, अपने वास्तविक डेथ होने से पहले भी वो बहुत बार मरते हैं। But the valiant never taste of death once, लेकिन जो, जो शूरवीर होते हैं वो सिर्फ अपनी डेथ का जो टेस्ट है वो सिर्फ एक ही बार नहीं चखते हैं। Shivaji, Gandhi ji, Subhash Chandra Bose are respected and remember today as well. तो जो गांधी जी हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, शिवाजी हैं, इनको हम आज भी याद करते हैं। रिमेम्बरिंग मतलब याद करना एंड ऑनरिंग सम्मान करना, their struggle for independence is an important aspect of patriotism, ठीक है। Our freedom fighter led in movement to bring change and make an identity for the country. तो फ्रीडम फाइटर ने जो अलग अलग मूवमेंट थे वो क्यों स्टार्ट किए थे? ताकि समाज में चेंजेस लाए जा सके, मतलब कंट्री में चेंजेस लाए जा सके और भारत की अपनी एक अलग पहचान बनाई जा सके, ठीक है। The soul of these true martyrs are respected and become immortal, right. तो जो, अ, हमारे फ्रीडम फाइटर हैं इनकी सोल जो है हमारे लिए क्या हो गई है, इमोर्टल हो गई है। Write the three five name of freedom fighter who are not mention. अब देखो आपने जो पैराग्राफ पढ़ा, पैराग्राफ में आपने पांच फ्रीडम फाइटर के नाम सुने हैं, ठीक, पढ़े हैं, लेकिन आपको फाइव फ्रीडम फाइटर और लिखने हैं जिनके नाम इस ऊपर वाले पैराग्राफ में नहीं आए हैं। तो मैंने वो देखो दादा भाई नौरोजी का नाम नहीं था तो मैंने लिख दिया, तात्या टोपे का नाम नहीं था तो वो लिख दिया, लाला लाजपत राय का लिखा है, नाना साहेब का लिखा है और बाल गंगाधर तिलक का लिखा है, क्योंकि ये भी बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे और इनका नाम नहीं है ऊपर, ठीक है। तो बस ये आपका वीडियो इतना ही था। अगर आपको ये worksheet का वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ और क्लास ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को देख सकें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye बच्चे।